हेलो फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं Hydrogen Fuel Cell के बारे में। इसके अलावा green, grey and blue hydrogen के बारे में जानेंगे। इसके अलावा और भी जानकारी जो आपको पता होनी चाहिए आपके एग्जाम के लिए, वो हम समझने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले कि Hydrogen Fuel Cell किसे कहते हैं, तो ये क्या होता है, एक डिवाइस होती है, ठीक है ना। Hydrogen fuel cell is a device, ठीक है। ये डिवाइस करती क्या है, hydrogen का यूज करके electricity बनाती है, ठीक है। इस वजह से इसे बोलते हैं Hydrogen Fuel Cell, ठीक है। तो यहाँ पर आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हो कि यह एक battery होती है, ठीक है ना। और ये battery करती क्या है, electricity बनाती है या फिर कह सकते हैं पावर जनरेट करती है, ठीक है। लेकिन कैसे, hydrogen और oxygen को आपस में कंबाइन करके, जोड़ के, ओके। अब ये कैसे काम करती है वो समझ लेते हैं। तो इसमें होता क्या है, सबसे पहले hydrogen को इनपुट किया जाता है, ठीक है। So hydrogen gas is fed into one side of fuel cell, ठीक है ना। तो यहाँ से देखो hydrogen इनपुट की गई। इसके बाद क्या होता है, oxygen इनपुट की जाती है। Oxygen फ्रॉम द एयर, ठीक है ना, is supplied to the other side of fuel cell. यहाँ से oxygen इनपुट की गई। इसके बाद क्या होता है, केमिकल रिएक्शन की जाती है, ठीक है ना। उसके लिए एनर्जी चाहिए होती है। So hydrogen molecules split into proton and electron, ठीक है। केमिकल रिएक्शन के जरिए क्या होता है कि जो hydrogen होता है उसको प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन में बांट दिया जाता है, ठीक है। प्रोटॉन क्या करता है, एक स्पेशल मटेरियल जिसका नाम होता है इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है ना, इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट, उससे होकर मूव करता है, यानी कि आगे बढ़ता है। जबकि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो क्या करता है, electricity जनरेट करता है। And electrons create an electric circuit, ठीक है ना। ये देखो यहाँ पर, ठीक है ना, यहाँ पर क्या करता है, ये इलेक्ट्रिक करंट जनरेट करता है as they travel through the external circuit and producing electricity, ठीक है। तो यहाँ से क्या होते हैं, ये क्या करते हैं, यहाँ से करंट, यहाँ से ट्रेवल करते हैं इलेक्ट्रॉन और यहाँ से करंट प्रोड्यूस होता है, ओके। और आउटपुट में क्या होता है, hydrogen, proton and oxygen combine to create water vapour, the only emission, ठीक है। तो यहाँ से क्या hydrogen दी गई थी और oxygen दी गई थी, ओके। तो इनसे केमिकल रिएक्शन करा के क्या हो गया, electricity जनरेट की गई। बाद में क्या होता है, इन दोनों को कंबाइन कर दिया जाता है और बनता है एच टू ओ, बोले तो पानी, जो कि भाप के रूप में बाहर निकल जाता है। तो यानी कि कोई हार्मफुल एमिशन, उत्सर्जन नहीं होता है, ठीक है। इस वजह से ये क्या है, एक तरीके से क्लीन एनर्जी का एक ऑप्शन है। अब आगे समझते हैं।
यह यूजफुल क्यों है? तो सबसे पहले यह एक क्लीन एनर्जी है। जब Hydrogen Fuel Cell से एनर्जी जनरेट की जाएगी, उससे कारें चलाई जाएंगी, बसें चलाई जाएंगी, ठीक है, तो फिर क्या होगा, उससे एमिशन क्या होगा, धुआं नहीं होगा, क्या होगा, सिर्फ पानी निकलेगा, पानी की भाप निकलेगी, ठीक है ना। इस वजह से क्या है, एक तरीके की क्लीन एनर्जी है। जबकि अभी आप डीजल पेट्रोल जलाते हो तो क्या निकलता है, धुआं निकलता है और बहुत सारी गैसेस निकलती हैं। दूसरा, इफिशियंट है, यानी इसमें एनर्जी लॉस बहुत कम होता है। जो कंबसन इंजन होते हैं, जो गाड़ियों में लगे होते हैं, ठीक है ना, उसकी तुलना में इसमें क्या होता है, जो डायरेक्टली जो फ्यूल होता है वो electricity में कन्वर्ट हो जाता है, तो एनर्जी लॉस ना के बराबर होता है। आगे वर्सेटाइल, वर्सेटाइल क्या होता है कि इसके द्वारा यानी Hydrogen Fuel Cell से जो एनर्जी जनरेट की जाएगी उससे गाड़ियां भी चलाई जा सकती हैं, जो डिवाइसेस होती हैं, फ्रिज वगैरह होते हैं वो भी चलाए जा सकते हैं, कार, बसें, इवन बिल्डिंग्स को भी लाइट सप्लाई की जा सकती है। आगे क्वाइट ऑपरेशन, आप एक डीजल इंजन को स्टार्ट करो और एक Hydrogen Fuel Cell से आप गाड़ी चलाओ, तो डीजल इंजन वाली गाड़ी क्या करेगी, आवाज़ करेगी, ठीक है ना। तो ये क्या होते हैं, एकदम शांति से अगर Hydrogen Fuel Cell से गाड़ी चलाई जाएगी तो कोई भी आवाज़ नहीं करने वाली है, ठीक है। तो इस वजह से ये क्या है, यूजफुल है। आगे इसके बेनिफिट्स क्या हैं, तो पहला बेनिफिट्स क्या है, जीरो एमिशन, इससे सिर्फ पानी निकल रहा है, इस वजह से इसमें जो एमिशन है ग्रीन हाउस गैसेस का या फिर दूसरी गैसेस का वो नहीं होता है, जिससे कि हमें क्लाइमेट चेंज से निपटने में मदद मिलेगी। दूसरा, रिड्यूस्ड डिपेंडेंसी, अगर हम लोग गाड़ियां Hydrogen Fuel Cell से चलाने लगे तो जो फॉसिल फ्यूल पर जो डिपेंडेंसी है, ठीक है ना, वो कम हो जाएगी, क्योंकि फॉसिल फ्यूल बहुत ही लिमिटेड सोर्स है, समझ गए ना, एक दिन ये खत्म हो जाएंगे। तो हमें फॉसिल फ्यूल बोले तो जीवाश्म ईंधन पर अपनी डिपेंडेंसी कम करनी है, तो Hydrogen Fuel Cell का यूज करके ऐसा हम कर सकते हैं। लॉन्गर रेंजेस, ठीक है ना, अगर आप कंपेयर करोगे battery इलेक्ट्रिक व्हीकल से और hydrogen पावर्ड व्हीकल से, तो एक बार रिफ्यूलिंग करने पर, एक बार चार्ज करने पर या फिर hydrogen की रिफ्यूलिंग करने पर battery के जो व्हीकल होते हैं वो उतनी दूर नहीं जाएंगे जितनी दूर ये Hydrogen Fuel Cell वाले व्हीकल जा सकते हैं। तो बार बार उनको रिफ्यूलिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। आगे क्विक रिफ्यूलिंग, अगर मान लो रिफ्यूलिंग आगे करनी भी पड़े, मान लो battery का जो व्हीकल है वो 100 किलोमीटर जाता है, तो ये हो सकता है 200 किलोमीटर जाए या 150 किलोमीटर तक जाए। दोबारा जब आप चार्ज करोगे तो battery ज़्यादा टाइम लगेगी, जबकि hydrogen की रिफ्यूलिंग बहुत जल्दी हो जाएगी। तो ये इसके बेनिफिट्स हो गए। ओके, अब हम चैलेंजेस कुछ समझ लेते हैं, ठीक है। लिखा काफ़ी कुछ है और हम शॉर्ट में बताएंगे और आप समझ जाएंगे। तो सबसे पहला क्या है, hydrogen प्रोडक्शन। देखो hydrogen का यूज करके आप गाड़ियां चला सकते हो, ठीक है ना, एनर्जी जनरेट कर सकते हो, लेकिन हमारे पास hydrogen तो होनी चाहिए। तो hydrogen को प्रोड्यूस करने के लिए, बनाने के लिए अभी तक भारत में फॉसिल फ्यूल का यूज किया जा रहा था, जीवाश्म ईंधन का सबसे ज़्यादा यूज किया जा रहा है। तो फ़ायदा क्या हुआ, आप hydrogen से गाड़ियाँ चलाओगे, ठीक है ना, तो चलो एक क्लीन एनर्जी है, लेकिन hydrogen किससे बनी है, उसके लिए यूज किया गया है जीवाश्म ईंधन, तो भी तो एमिशन हो रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी एक चुनौती है। तो अगर हम चाहते हैं कि इस चुनौती से निपटें तो जो hydrogen का प्रोडक्शन है उसके लिए फॉसिल फ्यूल का, जीवाश्म ईंधन का यूज किया जा रहा है, उसकी बजाय अगर रिन्यूएबल एनर्जी का यूज किया जाए, सोलर एनर्जी का यूज किया जाए, ठीक है ना, तो उसे क्या बोलेंगे, green hydrogen. यानी कि सोलर एनर्जी का यूज करके अगर आप hydrogen को प्रोड्यूस करोगे तो वो क्या हो जाएगी, green hydrogen, ठीक है। तो यहाँ पर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है, यह एक चुनौती है। अगला इंफ्रास्ट्रक्चर, अगर आप चाहते हो कि आपके देश में, ठीक है ना, hydrogen फ्यूल से, hydrogen ईंधन से गाड़ियाँ चलें, तो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तो बनाना पड़ेगा, रिफ्यूलिंग स्टेशन बनाने पड़ेंगे, ठीक है ना। जो hydrogen से बनी चलने वाली गाड़ियाँ होंगी उनके लिए अलग से मैकेनिक वगैरह भी तैयार करने पड़ेंगे, तो यहाँ पर भी एक चुनौती रहेगी। आगे कॉस्ट, ठीक है ना, अभी तक क्या है कि जो hydrogen fuel cell टेक्नोलॉजी है वो थोड़ी महंगी है, रिलेटिवली एक्सपेंसिव, ठीक है ना, कंपेयर्ड टू ये जो आज के जो गाड़ियों के इंजन नहीं होते हैं, इंटरनल कंबशन, आंतरिक दहन इंजन, ठीक है ना, इंटरनल कंबशन इंजन, या फिर बैटरी इलेक्ट्रिक व्हीकल की तुलना में ये जो टेक्नोलॉजी है वो महंगी है। तो यहाँ पर और रिसर्च करने की ज़रूरत है जिससे कि इसकी कीमत कम हो। आगे टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, ठीक है ना, यहाँ पर क्या है कि जो भी hydrogen fuel cell टेक्नोलॉजी अभी तक हमारे सामने उभर कर सामने आई है, ठीक है ना, उसको बहुत कुछ अभी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, तो इस सेक्टर में भी ध्यान देने की ज़रूरत है। आगे अगला है सप्लाई चेन। देखो होगा क्या कि हमें hydrogen का प्रोडक्शन करना पड़ेगा, उसको ट्रांसपोर्टेशन करना पड़ेगा, उसको स्टोर कर, करना पड़ेगा, यानी पूरी की पूरी एक सप्लाई चेन मेंटेन करनी पड़ेगी, ठीक है ना। बहुत सारे लोगों की ज़रूरत होगी, बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना पड़ेगा, तो ये भी अभी एक चुनौती है। आगे अवेयरनेस एंड एक्सेप्टेंस, जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी मार्केट में आती है तो लोग हिचकिचाते हैं, क्योंकि भारत में क्या है, मान लो कोई इंसान कार खरीद रहा है तो पूरी जीवन की कमाई लगाकर, ठीक है ना, दो ही काम करता है, एक तो घर बनाता है या फिर शौक के लिए कार खरीदता है। तो जब इतनी मेहनत करके, ठीक है ना, कोई इंसान कार खरीदेगा और एक नई टेक्नोलॉजी पर कोई कार आएगी तो वो खरीदेगा ही नहीं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आम जनता में अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी और बताना होगा कि hydrogen वाली जो कारें हैं या फिर गाड़ियाँ हैं वो बेहतर हैं, ठीक है। आगे रेगुलेशन एंड स्टैंडर्ड्स, ठीक है ना, यहाँ पर सेफ्टी स्टैंडर्ड्स डेवलप करने पड़ेंगे, सर्टिफिकेशन प्रोसेस, ठीक है, यहाँ पर भी पायरेसी की संभावना है, ठीक है, तो इन सब चीज़ों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। आगे कंपटीशन विथ इलेक्ट्रिक व्हीकल, ठीक है ना, आजकल क्या हो गया है कि जो इलेक्ट्रिक व्हीकल हैं उन पर ध्यान कुछ ज़्यादा ही है, ठीक है। तो फिर क्या होगा, hydrogen fuel cell से चलने वाले व्हीकल हैं उनका कंपटीशन होने वाला है battery इलेक्ट्रिक व्हीकल से, ठीक है। जबकि वर्तमान में क्या है कि लोग फेमिलियर हो गए हैं किससे, battery इलेक्ट्रिक व्हीकल से, ठीक है ना, और भरोसा भी करने लगे हैं। तो अब जब नई गाड़ियां आएंगी तो लोग हो सकता है कि भरोसा ही ना करें और hydrogen से चलने वाली गाड़ियों का यूज भी ना करें। आगे समझते हैं, एनर्जी इफिशियंसी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि hydrogen को प्रोड्यूस किया जाएगा, उसको ट्रांसपोर्ट किया जाएगा, फिर कन्वर्ट किया जाएगा electricity में, तो फिर क्या होगा, बहुत सारी एनर्जी इसमें भी तो लगेगी। तो इस एनर्जी को कम करने की ज़रूरत है, यानी कि कम से कम एनर्जी में hydrogen के प्रोडक्शन से लेकर गाड़ियों के चलाने तक कम से कम एनर्जी वेस्ट हो, यानी कि हमें एनर्जी इफिशियंसी पर ध्यान देना होगा। अगला, लिमिटेड डोमेस्टिक hydrogen रिसोर्सेज, ठीक है ना। भारत में जो hydrogen का भी प्रोडक्शन है इंडिया के अंदर वो बहुत ही लिमिटेड है अभी, तो यहाँ पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है। आगे और लास्ट में है पॉलिसी सपोर्ट। बिना पॉलिसी सपोर्ट के आप hydrogen fuel cell technology को बढ़ावा नहीं दे सकते हो, ठीक है ना। पॉलिसी सपोर्ट होगा तो इन्वेस्टमेंट आगे बढ़ेगा, जब इन्वेस्टमेंट आगे बढ़ेगा, ठीक है ना, तो इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह खड़े होंगे और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट होगा। तो ये थी कुछ चुनौतियाँ hydrogen fuel cell से जुड़ी हुई, या फिर कह सकते हैं hydrogen fuel cell technology से जुड़ी हुई। अब हम समझेंगे Green और Blue hydrogen के बारे में, इनका प्रोडक्शन कैसे होता है और इनमें डिफरेंस क्या है, साथ में grey hydrogen के बारे में भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं। देखो होता क्या है, hydrogen fuel cell में hydrogen का यूज किया जाता है, ठीक है। तो hydrogen का यूज करके आप hydrogen fuel cell से एनर्जी जनरेट कर सकते हो, लेकिन hydrogen किस तरीके से बनाई गई है, ठीक है ना, उस पर बेस्ड होकर ये green hydrogen हो सकती है या फिर Blue hydrogen हो सकती है या फिर grey hydrogen हो सकती है, ठीक है। तो hydrogen को बनाने में चाहिए ऊर्जा, वो अगर एनर्जी renewable energy से आ रही है, नवीकरणीय ऊर्जा से आ रही है, सोलर एनर्जी से आ रही है, विंड एनर्जी से आ रही है, तो वो hydrogen कहलाएगी green hydrogen. लेकिन जब hydrogen बनाई गई उसके लिए जो ऊर्जा है, एनर्जी है, वो फॉसिल फ्यूल को जलाने से आ रही है, बोले तो नेचुरल गैस, कोयला, ठीक है ना, इन सब को अगर जलाने से जो एनर्जी मिल रही है उस एनर्जी का यूज करके अगर hydrogen बनाई जा रही है तो वो Blue hydrogen हो सकती है या फिर grey hydrogen हो सकती है। तो ज़रा समझो, जब भी आप नेचुरल गैस को जलाओगे तो ग्रीन हाउस गैसेस निकलेंगी, ठीक है। तो अगर उन ग्रीन हाउस गैसेस को, ठीक है, एटमॉस्फेयर में, वायुमंडल में छोड़ दोगे, ठीक है, और एनर्जी का यूज करके hydrogen बना लोगे, ठीक है, तो वो हो जाएगी grey hydrogen. लेकिन अगर आपने नेचुरल गैस को जलाया उससे जो एनर्जी मिली उससे तो hydrogen बना लिया, लेकिन जो ग्रीन हाउस गैसेस निकल रही हैं, जो कार्बन निकल रहा है उस, ठीक है ना, उसको एटमॉस्फेयर में ना छोड़ के अगर आप उसको स्टोर कर लेते हो, कहाँ पर, carbon capture and storage technology का यूज करके, तो फिर जो hydrogen बनेगी उसे बोलेंगे Blue hydrogen, ठीक है ना। तो ग्रे और ब्लू में अंतर क्या है कि grey hydrogen में जो उत्सर्जन हो रहा है उसको एटमॉस्फेयर में छोड़ दिया जाता है, जबकि Blue hydrogen में जो, अ, उत्सर्जन होता है, ठीक है ना, उसको स्टोर कर लिया जाता है, उसको एटमॉस्फेयर में नहीं छोड़ा जाता। तो थोड़ा समझ लेते हैं पहले green hydrogen के बारे में। इसका प्रोडक्शन कैसे होता है, रिन्यूएबल एनर्जी का यूज करके, ठीक है ना, जैसे कि सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, ठीक है ना। तो सोलर और विंड एनर्जी का यूज करके पानी के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको स्प्लिट कर दिया जाता है, बांट दिया जाता है, और हमें क्या मिलता है, hydrogen है oxygen, ठीक है ना। वो प्रोसेस क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइसिस। इसका एनवायरमेंटल बेनिफिट क्या होता है कि ये क्लीन एनर्जी है, ठीक है ना, और इसमें जो वेस्ट आता है वो सिर्फ क्या होता है, oxygen और वाटर वेपर, ठीक है ना, पानी की भाप। इसका एडवांटेज क्या मिलेगा हमें, क्लाइमेट चेंज से निपटने में हमें फ़ायदा होगा। साथ में जो फॉसिल फ्यूल है, बोले तो जीवाश्म ईंधन पर जो हमारी निर्भरता है वो कम हो जाएगी। ओके, आगे Blue hydrogen में क्या होता है, इसका जो प्रोडक्शन होता है वो नेचुरल गैस से होता है, यानी एक फॉसिल फ्यूल से होता है, जीवाश्म ईंधन से होता है। वो जो टेक्नोलॉजी होती है, जिस टेक्नोलॉजी का यूज करके जनरेट की जाती है hydrogen, उसे बोलते हैं स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग, ठीक है। लेकिन यहाँ ध्यान रखना है कि carbon emission that come from making hydrogen this way are captured and stored, so they don't go into the atmosphere, ठीक है ना। जब भी आप नेचुरल गैस को जलाओगे, ठीक है ना, तो फिर क्या होगा कि जो कार्बन का एमिशन होगा, ठीक है ना, उसको एटमॉस्फेयर में नहीं छोड़ा जाता, उसको स्टोर कर लिया जाता है, ठीक है। इसी वजह से इसे बोलते हैं Blue hydrogen, ठीक है। तो कार्बन कैप्चर एंड स्टोरेज क्या है, यह एक टेक्नोलॉजी है। इसमें क्या होता है, कार्बन को अंडरग्राउंड पे, ठीक है ना, इसको स्टोर कर दिया जाता है, जिससे कि क्लाइमेट चेंज से निपटने में हमें मदद मिलती है। इस पर एक सेपरेट वीडियो अवेलेबल है। इस पर अगर हम बात करें इन्वायरमेंटल, अ, इम्पैक्ट की, तो फिर क्या होता है कि चूंकि जो एमिशन होता है उसको कैप्चर कर लिया गया तो इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट ना के बराबर होता है, लेकिन फिर भी ये उतना क्लीन नहीं हुआ जितना कि एक green hydrogen होती है, ठीक है ना। Green hydrogen में तो सोलर एनर्जी का यूज किया जाता है, जबकि इसमें आपने जो भी ग्रीन हाउस गैसेस निकली, जो भी कार्बन निकला, उसको कैप्चर करके स्टोर किया, तो जहाँ स्टोर करोगे तो कुछ ना कुछ नुकसान तो वहाँ पहुँचेगा ही, ठीक है। इसका एडवांटेज क्या है कि blue hydrogen can help reduce emission from industries that rely on hydrogen and natural gases and it can be transition while we work on scaling up green hydrogen production. जैसे कि आप फ्यूचर देख रहे हो hydrogen Energy का, ठीक है, तो अभी आपका जो green hydrogen की जो कैपेसिटी है उसकी बिल्डिंग नहीं हो पाई है, तो स्टार्टिंग में आप Blue hydrogen का यूज कर सकते हो। इसके साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करो कि धीरे धीरे हम green hydrogen का यूज करने लगें, ठीक है। और साथ में आपको grey hydrogen बता दिया कि उसमें क्या होगा कि जो कार्बन होगा उसको स्टोर ना करके अगर एटमॉस्फेयर में रिलीज कर दोगी तो वो हो जाएगी grey hydrogen, उसका फिर कोई यूज़ नहीं रह जाता है, कोई बेनिफिट नहीं रहेगा, क्योंकि आप सीधे नेचुरल गैस से गाड़ियाँ चलाओ, ठीक है ना, और या फिर आप grey hydrogen, क्योंकि grey hydrogen में क्या होगा, जो hydrogen बनाई होगी वो भी नेचुरल गैस का यूज करके बनाई जाएगी, तो आपने एमिशन तो एटमॉस्फेयर में छोड़ ही दिया, ठीक है, तो उसका खास कोई यूज नहीं रह जाता है। अब हम ये समझते हैं कि Green एंड Blue hydrogen का प्रोडक्शन कितने तरीके से हो सकता है। ये बहुत ही शॉर्ट छोटा सा टॉपिक है तो समझ लेते हैं। जो प्रोसेस होता है, ठीक है ना, इस hydrogen प्रोडक्शन का, उसे बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइसिस, ठीक है ना। इसी मेथड का यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है, वाटर मॉलिक्यूल्स को, ठीक है ना, जो produce hydrogen by splitting water molecules into hydrogen and oxygen using electricity. Energy चाहिए, ठीक है ना, इसका उस एनर्जी का यूज करके hydrogen यानी पानी में जो hydrogen और oxygen होता है इसे अलग अलग कर लिया जाता है, ठीक है। तो यानी क्या चाहिए, ये है पानी, ठीक है ना, इस पर हमें एनर्जी देनी पड़ेगी, तो फिर क्या बनेगा, hydrogen और oxygen, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है ये है इलेक्ट्रोलाइसिस। अब बात ये आती है कि ये जो एनर्जी कहाँ से आ रही है, ठीक है। तो अगर एनर्जी आ रही है ये वाली सोलर एनर्जी से, तो वो क्या हो जाएगी, सोलर पावर्ड इलेक्ट्रोलाइसिस, ठीक है। अगर ये एनर्जी आ रही है विंड पावर से, ठीक है ना, तो वो क्या हो जाएगी, विंड पावर्ड इलेक्ट्रोलाइसिस। अगर आ रही है हाइड्रो इलेक्ट्रिक, जैसे बांध वगैरह बनाए जाते हैं, वहाँ से वो एनर्जी आ रही है और उस एनर्जी का यूज करके पानी से hydrogen और oxygen को अलग किया जा रहा है, जिससे कि hydrogen से गाड़ियाँ चलाई जा सके, तो वो क्या हो जाएगी, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर, ठीक है ना, इलेक्ट्रोलाइसिस। बायोमास, ठीक है ना, बायोमास कैन बी कन्वर्टेड, जैसे लकड़ी का लकड़ी वगैरह होती है, so biomass can be converted into hydrogen through gasification और स्टीम मीथेन रिफॉर्मिंग, ठीक है ना। इस टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, गैसिफिकेशन मैं समझा चुका हूँ, इस पर मैं आगे वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो बायोमास का यूज़ करके भी हम hydrogen को प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। यानी जब आप बायोमास को जलाओगे तो एनर्जी हमें मिलेगी, उस एनर्जी का यूज़ करके हम पानी से hydrogen और oxygen का यूज कर सकते हैं। लेकिन जब आप बायोमास जलाओगे तो फिर क्या होगा कि वो फूड प्रोडक्शन से कॉम्पिटिशन हो सकता है। बायोमास क्या होता है, जो कहते हैं ना, जो खेत से जो भी निकलता है, जो वेस्ट होता है, वो बायोमास हो सकता है। तो लोग क्या करें कि फसल उगा रहे हैं, ठीक है ना, और फसल को सीधे वो जला दे रहे हैं जाके, ठीक है ना, एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए। तो यहाँ पर ध्यान देना होगा कि फूड प्रोडक्शन से कॉम्पिटिशन ना हो।
अगला है बायोलॉजिकल प्रोसेस से भी ये काम किया जा सकता है। कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, सूक्ष्म जीव होते हैं, जो बायोलॉजिकल प्रोसेस का यूज़ करके hydrogen प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन ये मेथड अभी रिसर्च एंड डेवलपमेंट फेज में है, ठीक है ना। तो ये भी एक तरीका होता है Green एंड Blue hydrogen को जनरेट करने का। तो यहाँ पर जो विंड पावर से होगी वो क्या हो जाएगी, Green. हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर भी एक तरीके से Green मेथड है, ठीक है। बायोमास यहाँ पर हो सकता है कि जो इसमें कुछ एनर्जी वो सॉरी जो एमिशन हो, तो यहाँ पर ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ ध्यान देनी होगी कि जो जिस तरीके से हम एनर्जी पा रहे हैं, मिल रही है, ठीक है ना, जो एच टू ओ को स्प्लिट करने में वो कहाँ से आ रही है, उसके अकॉर्डिंग वो Green हो सकता है, ब्लू हो सकता है, ग्रे हो सकता है। न्यूक्लियर पावर, देखो न्यूक्लियर पावर थोड़ा कंट्रोवर्शियल है, ठीक है ना, लेकिन फिर भी इसका यूज करके आप क्या करोगे, न्यूक्लियर एनर्जी का यूज करके आप पानी को स्प्लिट कर दोगे hydrogen और oxygen में, बाद में hydrogen से गाड़ियाँ चला लोगे, ठीक है। तो न्यूक्लियर पावर का भी यूज किया जा सकता है, लेकिन इसमें काफ़ी सेफ्टी कंसर्न्स होते हैं। अगला है कार्बन कैप्चर एंड hydrogen, उसको Blue hydrogen बोलते हैं, ठीक है ना। आपने क्या किया कि जैसे कि नेचुरल गैस का यूज़ करके, आपने नेचुरल गैस का यूज़ करके उसे जलाया, ठीक है, और वहाँ से एनर्जी जनरेट की, लेकिन वहाँ से जो एमिशन हुआ, उत्सर्जन हुआ, उसको आपने क्या किया, कार्बन कैप्चर, उसको स्टोर कर लिया, ठीक है ना। तो वो क्या हो जाएगी, Blue hydrogen हो जाएगी, ठीक है। तो ये भी एक तरीका होता है, लेकिन तरीका बेसिकली वही है जो इलेक्ट्रोलाइसिस है, ओके। तो ये था कि किस तरीके से हम Green, ब्लू वगैरह hydrogen को हम जनरेट कर सकते हैं। तो ये पूरा वीडियो है जिसमें मैंने क्या-क्या बताया। सबसे पहला fuel cell के बारे में बताया, ठीक है ना। इसके बाद किस टाइप की हमारी जो hydrogen होती है उनमें क्या डिफरेंस होता है। इसके बाद हमने क्या बताया कि ये जो हाइड्रोजन्स होती हैं इनको कैसे जनरेट किया जाता है, ओके। जल्दी आएंगे हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.